पुणे करार क्या है, यह समझने के लिए हमें सबसे पहले कम्युनल अवार्ड को जानना होगा। और कम्युनल अवार्ड क्या है, यह समझने के लिए हमें सबसे पहले उस समय के गवर्नेंस पॉलिसीज़ को जानना होगा। The Regulation Act of 1773, the Government of India Act 1858, यह इनमें से कुछ है। The Government of India Act 1909, जिसे मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स भी कहा जाता है, यह कानून के अंतर्गत मुस्लिमों को 1909 में ही उनका सेपरेट इलेक्टोरेट का अधिकार मिल गया था। The Government of India Act 1919, जिसका मकसद था भारतीयों का लेजिस्लेटिव काउंसिल में प्रतिनिधित्व बढ़ाना। The government of दस साल बाद इसे फिर रिव्यू करके Simon commission sir John Simon की अध्यक्षता में बनाई गई। इस कानून में हमें भी हमारी कानूनी मान्यता और अधिकार मिले, इसके लिए बाबा साहब ने इसकी तैयारी 1927 से ही शुरू कर दी थी। महाड़ का सत्याग्रह, मनुस्मृति दहन और कालाराम मंदिर यह उनमें से कुछ है। इन आंदोलनों का यह फायदा हुआ कि बाबा साहब और राव बहादुर रेट्टेमल श्रीनिवासन गोलमेज परिषद में पहुंचे और पहले गोलमेज परिषद में कांग्रेस ने किए हुए बहिष्कार की वजह से बाबा साहब को अपनी बात पूरे प्रमाण में रख, रखने मिली। अंग्रेज़ों को भारत में बहिष्कृतों के साथ होने वाले व्यवहार से परिचित थे और अब तो वो बाबा साहब के विद्वत्ता के बारे में भी जान चुके थे, तो उन्हें न्यायसंगत व्यवहार करना पड़ा। दूसरी गोलमेज परिषद में जैसे ही गांधी वहां पहुंचे तो उनका पहला प्रश्न यही था कि बाबा साहब यहाँ क्या कर रहे हैं। जब भारत से कई तारे लंदन में आई कि बाबा साहब हमारे प्रतिनिधि है, तब जाके गांधी को यह बात माननी पड़ी। इसी परिषद में बाबा साहब ने सेपरेट इलेक्टोरेट की मांग की। यह समाप्त होते ही सारे प्रतिनिधि वापस भारत लौटे। 16 अगस्त 1932 को अंग्रेजों द्वारा कम्युनल अवार्ड सैंक्शन किया गया, जिसके तहत बहिष्कृतों को 78 सीट्स मिली। गांधी को जैसे ही यह पता चला तो उन्होंने जीतोड़ उसका विरोध करने लगे और उन्होंने अंग्रेजों से इसे रद्द करने की मांग की। पर जब अंग्रेज नहीं माने तो वह 20 सितंबर 1932 को पुणे के यरवड़ा में आमरण उपोषण पर बैठ गए। आमरण उपोषण गांधी ने टोटल बस एक बार किया है और उसके पूरे जीवन में उन्होंने 21 बार उपोषण किए और एक ही बार उन्होंने हमारे बहिष्कृतों के हितों के विरुद्ध आमरण उपोषण किया है।
इस उपवेशन से बाबा साहब पर दबाव बनने लगा और एक सभा मुंबई में ली गई, जहाँ पे बाबा साहब ने कहा कि चाहे तुम मुझे सामने वाले बिजली के खंभे पर लटका के फांसी दे दो, लेकिन मैं मेरे समाज के अधिकार नहीं छोड़ूँगा। पर फिर वापस बाबा साहब दबाव में आकर उन्होंने कहा, रोते रोते कहा कि अगर gandhi के प्राणों को कुछ हो गया तो मेरे समाज के बड़े पैमाने पर हत्याएं होगी और फिर मैं यह अधिकार रखकर क्या करूंगा। तो बाबा साहब को 24 सितंबर 1932 को ये सेपरेट इलेक्टोरेट वापस लेना पड़ा और पुणे पैक्ट साइन हुआ। इसी पुणे करार को बाबा साहब ने इसका धिक्कार दिवस 1933 और 1946 में मनाया। कांशीराम साहब कहते हैं कि चमचा युग की शुरुआत यहाँ से ही हुई। आज हम लोग चमचा युग में जी रहे हैं। जो लोग खुद के पैरों पर खड़े होने चाहिए वह आज मनुवादी पार्टीज के पिछलग्गू बनकर हमें नजर आते हैं और वो हमारे समाज की बड़ी चराते हुए दिखते हैं। कांशीराम साहब कहते हैं कि मैंने चमचा युग के बाहर निकालने का रास्ता ढूंढ लिया है, पर इसके लिए हमें अपने खुद के पैरों पर खड़ा होना होगा और जाति के आधार पर तोड़े गए लोगों को अल्पजन से बहुजन बनाना होगा। यदि हमें बाबा साहब के कहे अनुसार शासक बनना है तो हमें कांशीराम साहब के रास्ते को चुनना होगा। एक शायर कहता है, मिटा दे अपनी हस्ती अगर कुछ मर्तबा चाहे, मिटा दे अपनी हस्ती अगर कुछ मर्तबा चाहे, कि दाना खाक में मिलकर ही गुले गुलजार होता है।